Hey guys, welcome back to my channel and today we are going to create this beautiful beer manipulation artwork inside Photoshop. So without any further ado, let's start the video. For a side note, ये tutorial मेरे pro Photoshop product manipulation course का एक छोटा सा पार्ट है और अगर आपको प्रोडक्ट या Photoshop manipulation के सारे कॉन्सेप्ट्स एंड एडिटिंग जीरो से प्रो लेवल तक सीखना है तो आप मेरा ये कोर्स परचेज कर सकते हैं। The link is in the description with 50% off. So मैंने ऑलरेडी यहाँ पर एक कैनवास क्रिएट किया हुआ है जिसका साइज़ है 2000 बाय 2500 पिक्सल्स। इसे हम यहाँ से ओके कर लेते हैं। एंड इसके अलावा मैंने यहाँ पर ऑलरेडी अपना रेफरेंस यहाँ पर ओपन किया हुआ है जो एक रेडी आर्टवर्क है। हम इसी प्रोजेक्ट में से रेफरेंस लेते हुए अपना न्यू यहाँ पर डिज़ाइन क्रिएट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से अपना एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और यहाँ से हम एक डार्क ग्रीन कलर लेकर यहाँ से हम ऑल्ट बैकस्पेस से इसे फिल करेंगे, ठीक है। इसके बाद हमारा मेन प्रोडक्ट जो कि है ये कैन बियर, तो इसके लिए मैं यहाँ से इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ। मेरे पास ये एसेट्स फोल्डर में है, मैं इसे यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके बड़ा कर रहा हूँ इस तरह से, अराउंड दिस मच। यहाँ से हम इसे ओके करेंगे, कंट्रोल ए करेंगे एंड यहाँ से इसे मिडिल में प्लेस करेंगे, ठीक है, कंट्रोल डी। इसके बाद हमें एक फ्लोर यहाँ पर चाहिए, तो इसके लिए मैं यहाँ से जूम इन करूँगा और यहाँ से मैं एक रेक्टेंगुलर मार्की टूल लेकर इस तरह से एक फ्लोर क्रिएट करूँगा, ठीक है। और यहाँ से मैं अपने लेयर वन के ऊपर एक न्यू लेयर यहाँ पर क्रिएट करूंगा, इसका नेम है फ्लोर एंड ये है हमारा B G four background. Floor layer में हम रहेंगे यहाँ पर इस तरह से। इसके बाद यहाँ से हम ग्रेडियंट टूल लेंगे और यहाँ से हम मोड चूज करेंगे लीनियर एंड ओपेसिटी हम रखेंगे अराउंड 35% एंड ये मेक श्योर करना है कि हमारा जो फिल है वो यहाँ पर फोरग्राउंड टू ट्रांसपेरेंट रहे। हमें बेसिक में जाना है और यहाँ से फोरग्राउंड टू ट्रांसपेरेंट रखना है, ठीक है, ओके करेंगे। और यहाँ से जस्ट ऑल्ट होल्ड करके यहाँ से एक सैंपल लेंगे ब्राइट कलर अपने प्रोडक्ट में से और यहाँ से हम शिफ्ट होल्ड करके इस तरह से एक फ्लोर क्रिएट करेंगे, ठीक है, कंट्रोल डी करेंगे इस तरह से। और यहाँ से हम जाएंगे फिल्टर, ब्लर, गाउसियन ब्लर, ठीक है, अराउंड 32% का हम यहाँ से ब्लर लेंगे और ओके करेंगे। यहाँ से हम एक लेयर मास्क क्रिएट करेंगे इस तरह से और यहाँ से ग्रेडियंट टूल लेकर और इस टाइम लेंगे हम रेडियल ग्रेडियंट, ठीक है। और यहाँ से हम ब्लैक फोरग्राउंड कलर लेकर इस तरह से हम इसे इस जगह से रिमूव करेंगे, just like this, okay. So ये हमारा फ्लोर यहाँ पर रेडी है। इसके बाद हम यहाँ से अपने फ्लोर लेयर के ऊपर एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे इस तरह से, ब्रश लेंगे और यहाँ से राइट क्लिक करेंगे और इस तरह से इसे स्क्वीज करेंगे, ठीक है। और यहाँ से हम इसे इस तरह से हम बड़ा कर सकते हैं एंड यहाँ से हम ऑल्ट होल्ड करेंगे और यहाँ से राइट माउस बटन से हम यहाँ से ड्रैग करेंगे तो ये इस तरह से छोटा बड़ा होगा, ठीक है। और यहाँ से हम ऑल्ट होल्ड करेंगे और यहाँ से बैकग्राउंड का कलर सैंपल करेंगे इस तरह से और इस तरह से हम जस्ट यहाँ पर डैब करेंगे वन टू और अगेन हम यहाँ से राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से हार्डनेस को हम इस तरह से इंक्रीज करेंगे अराउंड 45 और 6, ठीक है। और इस तरह से हम ब्रश के साइज को यहाँ से एडजस्ट करेंगे और इस तरह से हम जस्ट डैब करेंगे, जूम इन कर लेते हैं, डैब करेंगे इस तरह से, ठीक है, लुकिंग गुड। इस तरह से हम कंट्रोल जे प्रेस करेंगे और इसका एक डुप्लीकेट लेंगे और इसे हम कंट्रोल टी करके इस तरह से छोटा करेंगे और इस तरह से आगे प्लेस करेंगे। दोनों को हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ से शिफ्ट होल्ड करके और कंट्रोल ई करके हम यहाँ से इसे मर्ज करेंगे। This is our shadow and यहाँ से हम इरेजर टूल लेंगे और अपने अनवांटेड पार्ट्स को यहाँ से रिमूव करेंगे। ठीक है, इसे हम इस तरह से फिल्टर में जाएंगे और यहाँ से ब्लर लेकर हम लेंगे मोशन ब्लर। यहाँ से हम एंगल लेंगे अराउंड माइनस वन और यहाँ से हम इसका जो डिस्टेंस है वो अराउंड ट्वेंटी रखेंगे इस तरह से और यहाँ से ओके करेंगे। ठीक है, अगेन हम यहाँ से इरेजर टूल लेंगे, ई फॉर इरेजर टूल, और यहाँ से इसे रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, कंट्रोल टी कर सकते हैं यहाँ से और इसे इस तरह से स्क्वीज कर सकते हैं। Enter, zoom out, looking good. हमारा यहाँ पर बेस, शेडो एंड यहाँ पर प्रोडक्ट प्लेसमेंट यहाँ पर डन है। इसके बाद मैं क्विकली यहाँ से स्विच करता हूँ और यहाँ से हम अपना बैकग्राउंड क्रिएट कर चुके हैं, शेडो क्रिएट कर चुके हैं और हमने अपना प्रोडक्ट यहाँ पर प्लेस कर दिया है। ठीक है, अब हमें यहाँ पर ये Highlight क्रिएट करना है और यहाँ से मैं अपने बैकग्राउंड लेयर के ठीक ऊपर एक न्यू लेयर क्रिएट करूंगा इस तरह से। ये हमारा रहेगा, अ, Highlight बीजी। ठीक है, ब्रश लेंगे इस तरह से, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से एक सॉफ्ट राउंड ब्रश लेंगे यहाँ से और इससे हम इस तरह से बड़ा करेंगे और सैंपल करेंगे एक ब्राइट कलर। इसे हम इस तरह से और ब्राइट कर सकते हैं, ओके करेंगे और इस तरह से हम जस्ट डैब कर सकते हैं इस तरह से और इस राइट साइड में यहाँ पर कुछ हाईलाइट्स क्रिएट करेंगे। मेक श्योर जो आपका ओपेसिटी है वो अराउंड 35 टू 40 रहे एंड यहाँ से हम इसे डैब करेंगे इस तरह से। ठीक है, यहाँ से हम इरेजर टूल ले सकते हैं और यहाँ से हम अपने अनवांटेड पार्ट्स से इसे इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। ब्रश लेंगे अगेन और यहाँ से इस पार्ट पे हम थोड़ा सा ब्रश करेंगे। ठीक है, यहाँ से हम अगेन लेंगे इरेजर टूल और यहाँ से हम इसे इरेज कर सकते हैं इस तरह से। लुकिंग गुड। यहाँ से हम अगेन यहाँ से ब्रश कर सकते हैं कुछ। ठीक है, अगेन इरेजर टूल फ्लोर में से इसे रिमूव कर सकते हैं। तो हमारा जो शाइन एरिया है वो अपर राइट कॉर्नर से यहाँ पर आ रहा है। ठीक है, फर्दर हम यहाँ पर एक शाइन ऐड करेंगे। तो यहाँ से मेरे पास एक स्टॉक इमेज है जो कि मैं यहाँ पर अप्लाई करने वाला हूँ। मैं इसे यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा इस तरह से और यहाँ से ओके करूँगा। हम इसे प्लेस करेंगे अपने सभी लेयर के ऊपर एंड यहाँ से इसका जो ब्लेंड मोड है हम रखेंगे स्क्रीन पर। ठीक है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एज आ रहे हैं। ठीक है, तो हम यहाँ से कंट्रोल एल करेंगे तो यहाँ से लेवल्स हमारा खुल जाएगा और इसे हम इस तरह से और भी ब्राइट कर सकते हैं। ठीक है, ओके करेंगे। अभी जो इसका कलर है वो यहाँ पर वाइट है। हम यहाँ पर कंट्रोल यू करेंगे और यहाँ से हम ओपन करेंगे ह्यू एंड सैचुरेशन, कलराइज करेंगे और यहाँ से इसे एक ग्रीन शेड देंगे। ठीक है, ओके करेंगे और यहाँ से सभी लेयर को हम यहाँ से विजिबल कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से हम कंट्रोल टी करेंगे और इसे थोड़ा सा बड़ा करेंगे। लुकिंग मच बेटर।
हम जाएंगे फिल्टर में, ब्लर और यहाँ से गाउसियन ब्लर, इसे हम इस तरह से ब्लर करेंगे अराउंड 5 और 6। इसके बाद हम यहाँ से एक न्यू लेयर लेंगे और यहाँ पर हम पेन टूल लेंगे और यहाँ से हम एक पाथ क्रिएट करेंगे इस तरह से, ठीक है। कंट्रोल एंटर करेंगे और यहाँ से इसका सिलेक्शन यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। ब्रश लेंगे, ऑल्ट होल्ड करेंगे, इस कलर को सैंपल करेंगे यहाँ से और इसे और भी ज़्यादा ब्राइट करेंगे, ओके करेंगे और, और यहाँ से ऑल्ट बैकस्पेस से हम इसे इस तरह से फिल करेंगे, कंट्रोल डी करेंगे और यहाँ पर हम जाएंगे again filter blur motion blur, ठीक है। यहाँ से हम इसे थोड़ा सा ब्लर करेंगे, मोशन ब्लर अराउंड 96, ओके करेंगे। और यहाँ से अगर हम चाहें तो कंट्रोल टी करके इस तरह से इसे बड़ा भी कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम इसका जो ब्लेंड मोड है हम रखेंगे स्क्रीन पर, यह है बिफोर और यह है आफ्टर। यहाँ पर हमने एक शाइन क्रिएट किया है, ठीक है। वी आर गेटिंग क्लोज। मैं अगेन यहाँ से अपने Highlight लेयर में आ रहा हूँ और यहाँ से मैं इरेजर टूल ले रहा हूँ और इस तरह से मैं फ्लो को रखूँगा इस बार 10% और इस तरह से मैं इस जगह से इसे रिमूव कर रहा हूँ। अब मैं इसी लेयर पर रहकर ब्रश ले रहा हूँ और यहाँ से मैं इस कलर को सैंपल कर रहा हूँ और इस तरह से इसे ब्राइट कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं जस्ट अपने प्रोडक्ट लेयर के ठीक पीछे यहाँ पर इस तरह से मैं शाइन ऐड कर रहा हूँ। Now this is looking much better, ठीक है। इस तरह से हम Highlight ऐड करेंगे, ई कर सकते हैं हम और यहाँ से इस पार्ट से हम इसे रिमूव कर सकते हैं, हमें यहाँ पर नहीं चाहिए। तो हमारा यहाँ पर लाइट रे यहाँ पर ऑलमोस्ट डन है। हम इसमें फर्दर यहाँ पर कुछ काम करेंगे आगे। उससे पहले मैं अपने यहाँ से प्रोडक्ट लेयर में आ रहा हूँ एंड इसके ऊपर हम यहाँ से एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे ऑल्ट होल्ड करके और यहाँ पर हमें एक डायलॉग बॉक्स मिलेगा। यहाँ पर इसे हम यहाँ पर सेट करेंगे ओवरले पर एंड यहाँ पर fill with overlay neutral colour पर यहाँ पर चेक करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। तो यहाँ पर ये एक ग्रे कलर में यहाँ फिल हो जाएगा, ठीक है, एक न्यू लेयर पर। यहाँ से हम राइट क्लिक करेंगे और क्रिएट क्लिपिंग मास्क करेंगे यहाँ से, ठीक है। हम यहाँ से अपने फिल कलर पर यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम एक डार्क ग्रे कलर ले रहे हैं। आप यहाँ से कलर कोड कॉपी कर सकते हैं, यहाँ से हम ओके करेंगे और हमें यहाँ से ऑल्ट बैकस्पेस करना है और हमारा प्रोडक्ट जो है वो यहाँ से डार्क हो जाएगा इस तरह से। ये है बिफोर एंड ये है आफ्टर, ठीक है। हम चाहे तो यहाँ से फर्दर इसे और भी ज़्यादा, और भी ज़्यादा डार्क कर सकते हैं। ओके करेंगे, ऑल्ट बैकस्पेस एंड ये मच डार्कर हो गया है। अब हम इसे जूम इन करेंगे और यहाँ से हम जाएंगे ग्रेडियंट टूल पर। यहाँ से हम चूज करेंगे रिफ्लेक्टिव ग्रेडियंट, ओपेसिटी रखेंगे अराउंड 60% और यहाँ से हम अभी लेंगे व्हाइट फोरग्राउंड कलर और यहाँ से हम शिफ्ट होल्ड करेंगे और यहाँ से ड्रैग करके इस तरह से Highlight क्रिएट करेंगे, ठीक है, लुकिंग नाइस। उसी तरह हमारा लाइट जो है वो इस तरफ से आ रहा है तो हमें इस जगह पर ही लाइट रेस क्रिएट करने हैं। तो मैं इस जगह पे इस तरह से लाइट रेस अपने क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, लुकिंग बेटर। इसका ओपेसिटी हम रखेंगे अराउंड 60% पर एंड इसके बाद हम अपने ग्रेडियंट टूल का यहाँ पर ओपेसिटी कम करेंगे अराउंड 20% और इस जगह पर फर्दर यहाँ पर Highlight क्रिएट कर सकते हैं एक सटल सा, ठीक है। We are close. I think ये लेयर का जो ओपेसिटी है वो अराउंड 80 रहना चाहिए, तो मैं इसे 80 कर रहा हूँ। अब यहाँ पर ये ठीक लग रहा है। इसके बाद हम अपने प्रोडक्ट पर कुछ यहाँ पर शाइन क्रिएट करेंगे। इसके लिए मेरे पास कुछ स्टॉक इमेजेस है जो कि मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगा ओवरले की तरह, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ इस तरह से और इसे यहाँ पर प्लेस करेंगे। इसका ब्लेंड मोड हम रखेंगे स्क्रीन पर और अब ये यहाँ पर सेपरेट हो गया है, ठीक है। हम इसे कंट्रोल टी करेंगे और अपने प्रोडक्ट पर इस तरह से साइन के लिए यहाँ पर इसे रख सकते हैं। हम इसे इस तरह से स्क्वीज कर सकते हैं और इसे पतला कर सकते हैं और यहाँ पर इसे एज अ शाइन यहाँ पर इसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जाएंगे हम यहाँ से फिल्टर, ब्लर, मोशन ब्लर और यहाँ से इसे इस तरह से एंगल में रखेंगे और यहाँ से इसे ब्लर करेंगे। ओके करेंगे यहाँ से और इसे इस तरह से हम प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ से कंट्रोल यू करेंगे एंड इसका जो कलर है हम यहाँ से चेंज करेंगे। कलराइज पर क्लिक करेंगे यहाँ से और इसका कलर है हम यहाँ से थोड़ा ग्रीन या फिर वाइट टिंट पर रखेंगे। ओके करेंगे यहाँ से एंड ये अब एक सटल सा यहाँ पर डिफरेंस यहाँ पर क्रिएट कर रहा है, ठीक है। इसका एक यहाँ से डुप्लीकेट लेंगे ऑल्ट होल्ड करके और इसे हम इस तरह से कंट्रोल टी करके रोटेट करेंगे और इस जगह पे इसे प्लेस करेंगे। गुड। और इसके बाद हम यहाँ से इसका एक और डुप्लीकेट ले रहे हैं और इस वक्त हम इसे कंट्रोल टी करके यहाँ पे प्लेस कर रहे हैं। अगर हम चाहें तो इसका जो ब्लर है वो हम यहाँ से अपने मोशन ब्लर वाले इफेक्ट पर यहाँ से डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे कम कर सकते हैं अराउंड टेन, कंट्रोल टी और यहाँ से इस तरह से प्लेस कर सकते हैं। हम यहाँ से इस पर मास्क क्रिएट करेंगे और यहाँ से इसे ब्लैक फोरग्राउंड कलर लेकर, ब्रश लेकर हम यहाँ से रिमूव करेंगे और सिर्फ इस जगह पर अप्लाई करेंगे, जस्ट लाइक यहाँ पे। Now this is looking much better. इस पर यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे सिलेक्ट करेंगे इस वाले लेयर को और इस पर हम थोड़ा सा काम करेंगे यहाँ पर और ये थोड़ा सा रियलिस्टिक करेंगे यहाँ पर। इस पर हम जो ब्लर है वो यहाँ पर इंक्रीज करेंगे इस तरह से। ओके, यहाँ से बहुत अच्छा यहाँ पर लग रहा है, ठीक है। Maybe we can place this here, control T, squeeze a little और यहाँ से इसे इस तरह से प्लेस करेंगे, ठीक है। मास्क क्रिएट करेंगे इसके ऊपर, ब्लैक ब्रश लेकर यहाँ से इसे रिमूव कर सकते हैं। एक सटल सा हमें यहाँ पर ये इफेक्ट चाहिए, ठीक है। इसका ओपेसिटी हम रखेंगे सिक्सटी परसेंट। एक सटल सा यहाँ पर ये इफेक्ट आ रहा है, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ पर एक Fog ऐड करना है जो कि हम अपने प्रोडक्ट लेयर के ठीक ऊपर ऐड करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ से अपना टॉप लेयर यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, अपने यहाँ से स्टॉक इमेज को यहाँ पर प्लेस करेंगे, यहाँ से इसे बड़ा करेंगे इस तरह से, ओके करेंगे और यहाँ से इसका जो ब्लेंड मोड है हम रखेंगे स्क्रीन पर। We can quickly reference that. यहाँ से हम इसे कंट्रोल टी करेंगे और इस तरह से हम इसे बड़ा करेंगे इस तरह से, ठीक है। हम यहाँ से कंट्रोल यू करेंगे और इसे एक ग्रीन शेड देंगे यहाँ पर। This is looking much better now. Okay करेंगे यहाँ से, कंट्रोल एल कर सकते हैं यहाँ से हम और इसका जो ब्राइट पार्ट है उसे हम इस तरह से यहाँ से और ब्राइट कर सकते हैं और यहाँ से डार्क पार्ट को और भी ज़्यादा डार्क कर सकते हैं। ओके करेंगे। So we are close now. इसके बाद हम यहाँ पर और भी ज़्यादा ग्रीन टिंट ऐड करने के लिए यहाँ से हम अपने, अ, बैकग्राउंड लेयर को सिलेक्ट करेंगे यहाँ से और यहाँ पर हम ब्रश लेंगे और इस तरह से इस बैकग्राउंड कलर को यहाँ सैंपल करेंगे और यहाँ से इसे और भी ज़्यादा डार्क करेंगे और यहाँ से हम इस पर पेंट कर सकते हैं इस तरह से इसके ऊपर।
ठीक है। अगर हम चाहें तो यहाँ से जो ये इफेक्ट है इसे हम यहाँ से मिनिमाइज़ कर सकते हैं ताकि हमारा जो लेयर्स है वो यहाँ पर अच्छे से नजर आए इस तरह से। ये हमारा स्मार्ट फिल्टर्स है, तो हमारे पास इस तरह से ये एक कोलैप्स यहाँ पर व्यू मिलता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर अपने इमेज के बहुत यहाँ पर क्लोज हैं। इसके बाद हमें इसमें Final एडजस्टमेंट करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर कुछ और Fog ऐड करेंगे, जिसके लिए मेरे पास यहाँ पर कुछ और फॉग्स हैं। तो हम इसे इस तरह से प्लेस करेंगे और इसे इस बार हम इस तरह से बड़ा करेंगे, इस तरह से प्लेस करेंगे, स्क्रीन पर सेट करेंगे, मास्क करेंगे इस तरह से, और यहाँ से ब्रश लेकर ब्लैक फोरग्राउंड लेकर इस तरह से हम इसे इस जगह से रिमूव करते हैं। सबसे पहले इस जगह से भी रिमूव करते हैं, ठीक है। और यहाँ से इसका एक और डुप्लीकेट ले रहे हैं, कंट्रोल जे प्रेस करके, और इसे अपने प्रोडक्ट लेयर के ठीक नीचे प्लेस कर रहे हैं ताकि हमारा जो Fog है वो अभी यहाँ से अंदर चला जाए इसके, ठीक है। इस तरह से हम अपने मास्क को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से फर्दर हम यहाँ से Fog को यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। हम अगर चाहें तो इस वाले Fog को हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, आ, हमारे इस वाले Fog को, और यहाँ से हम इसे एक्सपेंड करेंगे और जाएंगे ह्यू एंड सैचुरेशन में, ओके करेंगे, और इसे हम यहाँ से और भी ज़्यादा कलरफुल यहाँ से कर सकते हैं, या फिर हम यहाँ से कलराइज कर सकते हैं और इसे एक स्पेसिफिक टिंट दे सकते हैं ग्रीन का, ठीक है। इस तरह से माइनस यहाँ से हम अराउंड 90 करेंगे, ठीक है, 30 करेंगे इस तरह से इसे, और यहाँ से माइनस इसे अराउंड 8 करेंगे, और ये हमारा अपना Fog यहाँ पर प्लेस हो चुका है, ठीक है। इस पर अभी हम और भी ज़्यादा एडजस्टमेंट करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले हम यहाँ से अपने बैकग्राउंड लेयर को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम अपने बैकग्राउंड लेयर को यहाँ से सैंपल कर सकते हैं और यहाँ से ब्रश लेकर हम इस तरह से यहाँ पर पेंट कर सकते हैं, ठीक है, इसे फिल कर सकते हैं। इसके बाद इस पर हम एक लेंस फ्लेयर यहाँ पर ऐड करेंगे, यह हमारा सबसे ऊपर रहेगा इस तरह से। इसका ब्लेंड मोड रखेंगे स्क्रीन पर और यहाँ से इसे इस तरह से ऐड करेंगे, लुकिंग गुड, ठीक है। इस तरह से हम इसे प्लेस करेंगे इस तरह से, ठीक है। अभी हमारा जो रेफरेंस इमेज है वो और भी ज़्यादा यहाँ पर ग्रीन लग रहा है, तो हम इसे अभी थोड़ी देर में यहाँ पर ठीक करने वाले हैं। यहाँ पर हम कलर्स ऐड करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम अपने इस Highlight वाले लेयर को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से रेडियल ग्रेडियंट लेकर हम यहाँ से इस पर एक मास्क क्रिएट करेंगे और यहाँ से इसे हम इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। अगर हम चाहें तो यहाँ से अपने बैकग्राउंड लेयर के ऊपर एक और यहाँ पर लेयर क्रिएट करेंगे, इस कलर को सैंपल करेंगे यहाँ से और यहाँ से ऑल्ट बैक स्पेस से फिल करेंगे, ठीक है। और यहाँ से अपने Highlight वाले लेयर को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और इसके मास्क को यहाँ से सिलेक्ट करके हम यहाँ से इरेजर टूल लेंगे, फ्लो रखेंगे अराउंड 70% और अगेन यहाँ से इरेज कर सकते हैं। इस जगह से हम इसे रिमूव करेंगे। अगेन हम यहाँ से इस लेयर को यहाँ से हाइड कर सकते हैं और इसके बाद हम यहाँ से इस वाले Fog को यहाँ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम ब्रश लेंगे और यहाँ से हम इस जगह से इसे थोड़ा सा रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। This is looking much better. इसके बाद हम अपने Highlight लेयर को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और जाएंगे फिल्टर पर, ब्लर और गॉसियन ब्लर। अब हम यहाँ से इसे ब्लर करेंगे अपने Highlight लेयर को इस तरह से, ताकि थोड़ा सा स्मूथ यहाँ पर हो जाए। ओके करेंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ से इरेजर टूल लेकर इन जगहों से आप इरेज कर सकते हैं। I feel कि मुझे इस जगह पर थोड़ा सा इसे रिमूव करना चाहिए, तो मैं इसे कर रहा हूँ यहाँ पर रिमूव, ठीक है। इस वाले साइन को भी हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से कंट्रोल टी करके इसे ओके करेंगे इस तरह से, and looking much better. Control U कर सकते हैं और इसे इस तरह से हम ब्राइट कर सकते हैं इस तरह से। ओके करेंगे यहाँ से हमारे इस वाले Fog को यहाँ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से मास्क क्रिएट करेंगे इस तरह से और जाएंगे ब्रश पर और इसे इस जगह से हम अनवांटेड फॉक्स को हम यहाँ से रिमूव करेंगे ताकि ज़्यादा फेक यहाँ पर ना लगे। ठीक है, लुकिंग मच बेटर नाउ। इसके बाद हम यहाँ पर अपना लोगो ऐड करेंगे। This is our logo. इसे हम इस तरह छोटा करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ से ऊपर प्लेस करेंगे और यहाँ से कंट्रोल टी करके इसे थोड़ा सा छोटा करेंगे इस तरह से, ओके प्रेस करेंगे और यहाँ से हम मैजिक वॉन्ड टूल ले रहे हैं और यहाँ से हम इसे इस तरह से क्लिक करके यहाँ से डिलीट करेंगे। इसके बाद अपना लोगो यहाँ पर प्लेस करेंगे हम मिडिल में और यहाँ से हम कंट्रोल यू कर रहे हैं और अपना ह्यू एंड सैचुरेशन टैब खोल रहे हैं यहाँ पर और इस तरह से हम इसे फ्लैट करेंगे व्हाइट कलर पर। ठीक है, ओके करेंगे यहाँ से और इसका ब्लेंड मोड रखेंगे हम सॉफ्ट लाइट पर इस तरह से। ठीक है, और इसे इस तरह से हम यहाँ पर प्लेस करेंगे। Good, we are matching our reference properly. इसके बाद हमें कुछ फाइनल एडजस्टमेंट करना है यहाँ पर, तो इसके लिए हम यहाँ से अपने एक और एलिमेंट को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो मैंने इसी चैंपियंस लीग टूर्नामेंट का यहाँ पर एक लोगो ऐड किया है पीएनजी मोड में। इसे मैं इस तरह से कंट्रोल टी करके छोटा कर रहा हूँ इस तरह से और इसे इस तरह से यहाँ पर प्लेस कर रहा हूँ। ठीक है, इसका जो ब्लेंड मोड है हम रखेंगे ओवरले पर एंड ओपेसिटी रखेंगे 15% पर और यहाँ से कंट्रोल यू करके हम इसे फ्लैट करेंगे इस तरह से। ठीक है, वाइट करके एंड इसे हम इस तरह से कंट्रोल टी करके छोटा करेंगे, कंट्रोल जे करके इसका एक और डुप्लीकेट लेंगे और इसे इस तरह से हम इस वक्त बड़ा कर रहे हैं एंड इसे इस तरह से प्लेस कर रहे हैं। इस छोटे वाले को हम इस तरह से थोड़ा छोटा करते हैं और जस्ट लाइक दिस इसे हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ओके, मच बेटर। छोटे वाले को हम इस तरह से प्लेस करेंगे इस तरह से, लुकिंग गुड। ओके, इसके बाद फाइनली हमें इसमें कुछ एडजस्टमेंट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ से अपने लेयर्स को यहाँ से कोलैप्स कर लेते हैं और इसे इस तरह से अरेंज कर लेते हैं। ठीक है, सबसे ऊपर मैं यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर में अप्लाई करूंगा कर्व्स। इसके शेडोज को हम यहाँ से डाउन कर रहे हैं इस तरह से और इससे थोड़ा सा एस कर्व दे रहे हैं और यहाँ से कॉन्ट्रास्ट यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं, वो बिफोर आफ्टर। ओके करेंगे। इसके ऊपर यहाँ से हम लगाएंगे कलर बैलेंस। इसे हम इस तरह से ग्रीन की तरफ पुश करेंगे इस तरह से अराउंड प्लस सिक्स एंड यहाँ से इसे थोड़ा सा ब्लू टिंट देंगे इस तरह से। ठीक है, हल्का सा प्लस थ्री और प्लस वन कोलैप्स करेंगे यहाँ से। अगेन हम यहाँ से लेंगे एडजस्टमेंट लेयर एंड यहाँ से लेंगे ह्यू एंड सैचुरेशन। यहाँ से हम इसके सैचुरेशन को इस तरह से बढ़ाएंगे, यहाँ से हम इसके लाइटनेस को इस तरह से डिक्रीज करेंगे थोड़ा सा, हल्का सा अराउंड माइनस टू और यहाँ से हम इसे थोड़ा सा ह्यू इसका स्विच करेंगे ग्रीन की तरफ अराउंड माइनस थ्री। ओके, क्विकली मैं यहाँ से अपने बैकग्राउंड को यहाँ से स्विच कर रहा हूँ लाइट ग्रे पर ताकि हमें ये थोड़ा सा अच्छा यहाँ पर से प्रीव्यू दे। ठीक है, अगेन हम यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर लेंगे और यहाँ से चूज करेंगे वाइब्रेंस और यहाँ से हम वाइब्रेंस को इस तरह से इंक्रीज करेंगे प्लस ट्वेंटी फाइव। अगेन हम जाएंगे यहाँ से लेंगे एडजस्टमेंट लेयर और यहाँ से हम लेंगे कलर लुकअप टेबल, यहाँ से हम लेंगे ड्रॉ ब्लूज और इसे हम सेट करेंगे अराउंड ट्वेंटी परसेंट में। फाइनली हम यहाँ से एक न्यू लेयर लेंगे, कंट्रोल शिफ्ट ऑल्ट ई करके हम यहाँ से एक मर्ज लेयर क्रिएट करेंगे इस तरह से कंट्रोल जे प्रेस करेंगे और इसका एक और कॉपी यहाँ से क्रिएट करेंगे। जाएंगे इमेज, अप्लाई इमेज एंड यहाँ से हम लेयर में चूज करेंगे मर्ज्ड, ये वाला मर्ज लेयर, आरजीबी चैनल और यहाँ से ब्लेंडिंग मोड मल्टीप्लाई, ओके करेंगे and have a look at this. ये यहाँ से बहुत ज़्यादा डार्क हो चुका है, ठीक है। और अब हम यहाँ से ऑल्ट होल्ड करके एक इन्वर्टेड लेयर मास्क यहाँ से क्रिएट करेंगे इस तरह से। इसके बाद हम यहाँ से ब्रश लेंगे और यहाँ से हम अभी लेंगे व्हाइट, क्योंकि हमें जहाँ जहाँ पे शो करना है डार्कनेस वहाँ वहाँ पर हम ब्रश करेंगे। फ्लो लेंगे अराउंड 35% और यहाँ से हम इस तरह से ब्रश करेंगे and have a look at this. हम यहाँ से अपने फॉग के कलर को यहाँ से मैच कर रहे हैं, वो भी एक ही लेयर की मदद से, ठीक है। तो प्रोडक्ट पर यहाँ पर हम अप्लाई कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा और यहाँ से हम इसका ओपेसिटी रखेंगे 80% पर and this is before and this is after, much bigger difference, ठीक है। इसके बाद हमें एक न्यू लेयर यहाँ पर क्रिएट करना है, कंट्रोल शिफ्ट ऑल टी करना है और यहाँ पर एक मर्ज लेयर यहाँ पर क्रिएट होगा। इसका मैं नेम दे रहा हूँ फिल्टर और इसे मैं राइट क्लिक करके यहाँ से कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं जाऊँगा यहाँ से filter, camera raw filter and यहाँ से डायरेक्टली मैं जाऊँगा कलर मिक्सर पर और यहाँ से मैं ह्यू चूज करूँगा और इसे इस तरह से प्लस अराउंड 6 करूँगा एंड इसका जो ह्यू है वो यहाँ से शिफ्ट करूँगा और ग्रीन की तरफ, ठीक है। इसके बाद जाऊँगा मैं सैचुरेशन और यहाँ से मैं ग्रीन को पुश करूँगा अराउंड 10, ठीक है। इसके बाद मैं जाऊँगा ल्यूमिनेंस और यहाँ से मैं इस बार अपने ग्रीन के लाइटनेस को इस तरह से कम करूँगा around minus seven. This is before and this is after. Okay करेंगे यहाँ से एंड लास्टली हम यहाँ से ऑल्ट होल्ड करेंगे और यहाँ से एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे। इसका हम मोड रखेंगे यहाँ से ओवरले पर एंड यहाँ से फिल विथ ओवरले को यहाँ से चेक करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे, ठीक है। और जाएंगे हम यहाँ से फिल्टर, नॉइज, ऐड नॉइज और यहाँ से हम इस तरह से अपने इमेज में 3% का यहाँ पर एक नॉइज ऐड करेंगे, ठीक है। This is before and this is after, यहाँ से ओके करेंगे एंड हमारा Heineken beer product manipulation post यहाँ से रेडी है।